दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET Economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100 प्लस वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu ECONOMICS SCHOOL download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। तो दोस्तों, अब हम इस वीडियो में आप बच्चों से डिस्कस करने वाले हैं effects of public expenditure की। तो देखिए, गवर्नमेंट के द्वारा पब्लिक एक्सपेंडिचर किया जाता है और पब्लिक एक्सपेंडिचर का पूरी की पूरी इकोनॉमी पर काफी असर पड़ता है। तो क्या-क्या असर पड़ता है इसको हम कई कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो हमने पॉइंट बनाया है वो है effect of public expenditure on production. तो प्रोडक्शन का मतलब होता है कि लोगों की काम करने की जो इच्छा है उस पर क्या असर पड़ा, यानी कि willing to work and save and investment. इसके अलावा एबिलिटी, देखिए विलिंग अलग होता है, एबिलिटी अलग होता है। मेरी इच्छा है कि मैं मान लीजिए, अ, BMW car खरीदूं, ये मेरी विलिंग है। एबिलिटी का मतलब है मैं क्या BMW car खरीद सकता हूं कि नहीं खरीद सकता, ये एबिलिटी है। तो जो पब्लिक एक्सपेंडिचर होता है वो विलिंग टू वर्क, सेव और इन्वेस्टमेंट को भी असर करता है और एबिलिटी टू वर्क, सेव और इन्वेस्टमेंट को भी असर करता है। साथ ही साथ इसका असर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज पे पड़ता है। तो क्या-क्या असर पड़ेगा उसके बारे में हम डिटेल में आप बच्चों को समझाने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें ability to work, save and investment की, तो बच्चों मैं आपको समझा देता हूं कि अगर कोई गवर्नमेंट पब्लिक एक्सपेंडिचर करती है तो उसका पॉजिटिव असर पड़ता है एबिलिटी टू वर्क पर, एबिलिटी टू सेव पर और एबिलिटी टू इन्वेस्टमेंट पर। मैं आपको एक एग्जांपल से समझा देता हूं। मान लीजिए मेरी इनकम 1 लाख रुपए है। अब मुझे क्या करना पड़ता है, इसमें से कुछ पैसा स्कूल्स पे, हॉस्पिटल पे खर्चा करना पड़ता है। मान लीजिए 25,000 रुपए मेरा स्कूल और हॉस्पिटल पे खर्चा हो जाता है। अब सपोज कीजिए कि यही 25,000 रुपए अगर गवर्नमेंट खर्चा कर दे, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर दे, यानी कि गवर्नमेंट कहे कि यही आपको स्कूल और, अ, हेल्थ की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारा खर्चा आप हमसे ले लो, तो इस केस में क्या होगा, मेरी एबिलिटी टू वर्क है वो बढ़ेगी। इसका मतलब है कि मैं ज्यादा काम कर पाऊंगा। इसी के साथ मेरी एबिलिटी टू, क्योंकि मैं जो पैसा है वो फ्रूट्स पे खर्च करूंगा, दूध पे खर्च करूंगा, सब्जी पे खर्च करूंगा, लाइफ को और बेटर बनाने पे खर्चा करूंगा, इसलिए मेरी जो एबिलिटी है टू वर्क है वो इंक्रीज हो जाएगी। इसी तरीके से एबिलिटी टू सेव इंक्रीज होगी, क्योंकि पैसा जो है वो पहले से ज्यादा बचेगा। जब ज्यादा पैसा बचेगा तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। कहने का बच्चों सिंपल मतलब ये है कि अगर गवर्नमेंट के द्वारा किया गया खर्चा, गवर्नमेंट खर्चा करती है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करती है, तो इससे क्या होगा, लोगों की एबिलिटी टू वर्क बढ़ेगी, लोगों की विलिंग टू वर्क बढ़ेगी, लोगों की इन्वेस्टमेंट करने की जो एबिलिटी है वो बढ़ेगी। लेकिन इसका पॉजिटिव असर पड़े विलिंगनेस पर, यह जरूरी नहीं है बच्चों।
देखिए विलिंग का मतलब है इच्छा। जब सरकार के द्वारा स्कूल पे पैसा खर्च कर दिया जाएगा, फूड पे पैसा खर्च कर दिया जाएगा, सरकार के द्वारा लोगों को ओल्ड एज पेंशन दे दी जाएगी, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस दे दिए जाएंगे, तो लोग काम ही नहीं करेंगे। देखिए अगर सरकार पब्लिक एक्सपेंडिचर के माध्यम से लोगों की नीड पूरी कर दे तो जरूर एबिलिटी तो बढ़ती है, लेकिन विलिंगनेस घट जाती है। क्योंकि जब लोगों को लगता है कि भैया बिना पैसा खर्च किए भी, बिना कमाए भी, बिना काम किए भी गवर्नमेंट हमारी सारी नीड्स पूरी कर देगी, तो वो काम करेंगे ही नहीं। यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती है। क्यों बढ़ती है? क्योंकि जो व्यक्ति अनएम्प्लॉयड है जब उसको कंपनसेट हो जाएगा, बहुत सारे यूरोपियन कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस काफी हैवी दिया जाता है, मतलब जॉब करोगे तो 25-30% एक्स्ट्रा मिल जाएगा, नहीं करोगे तो 25-30% कम मिलेगा। इस तरीके का बच्चों प्रोविजन है। तो यहां पे government expenditure on social security facility may bring such unfavourable effect, यानी कि अगर गवर्नमेंट बहुत बड़ी अमाउंट में सोशल सिक्योरिटी पे खर्च करती है तो इसका बुरा असर पड़ेगा विलिंग टू वर्क पर, सेव पर और इन्वेस्टमेंट पर। इसके अलावा बच्चों एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी कि एक रिसोर्सेज को एक काम से लगा कटाकर दूसरे काम पे लगाना, इस पे भी गवर्नमेंट को बड़ा असर पड़ता है। अब देखिए गवर्नमेंट चाहती है कि लोग डीजल की कारें यूज ना करें, इलेक्ट्रॉनिक कारें यूज करें, तो क्या पब्लिक एक्सपेंडिचर के द्वारा ये करना पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है। सरकार क्या करती है, इलेक्ट्रॉनिक कार पर सब्सिडाइज करती है, तो डेफिनेटली जो व्यक्ति इलेक्ट्रॉनिक कार खरीद, सॉरी डीजल कार खरीदने के प्लान में था, हो सकता है कि वो कुछ पैसे एक्स्ट्रा देके डीजल इलेक्ट्रॉनिक कार खरीद ले। यानी कि सरकार क्या करती है, रिसोर्सेज को डीजल की कारों से हटाकर इलेक्ट्रॉनिक कारों पर लगा रही है। और ये कैसे कर रही है सरकार? Public Expenditure के माध्यम से। यानी कि पब्लिक एक्सपेंडिचर के माध्यम से, पब्लिक एक्सपेंडिचर के थ्रू गवर्नमेंट रिसोर्सेज को एक काम से हटाकर दूसरे काम में लगाने में सफल हो जाती है। तो बच्चों ये आपको याद रखना है। इसके अलावा इफेक्ट ऑफ कंजम्पशन, देखिए कंजम्पशन पे इसका असर पड़ता है, क्योंकि बेसिकली हमें याद रखना चाहिए कि जो पुअर पर्सन है, अगर पब्लिक एक्सपेंडिचर उनके लिए किया जाएगा तो जो इकोनॉमी में कंजम्पशन का लेवल है वो बढ़ेगा। यानी कि जो कंजम्पशन की एबिलिटी है, पब्लिक एक्सपेंडिचर जो है वो रीडिस्ट्रीब्यूशन करता है इनकम का, खास तौर पे पुअर के फेवरेबल में। क्योंकि सरकार अगर हॉस्पिटल बनाती है, सरकार अगर स्कूल्स बनाती है, सरकार अगर मान लीजिए मिड डे मील योजना चलाती है, तो इसका लाभ जो है वो गरीबों को मिलेगा और उनके कंजम्पशन का लेवल बढ़ेगा और अल्टीमेटली इकोनॉमी में जो ओवरऑल एग्रीगेट एक्सपेंडिचर है वो बढ़ेगा। तो बच्चों ये सारी की सारे पॉइंट आपको याद करने चाहिए। यानी कि it also promote their capacity to consume and save, यानी कि इससे क्या होगा, जो पुअर पर्सन है उनकी कैपेसिटी टू कंज्यूम बढ़ेगी। यानी कि अगर गवर्नमेंट वेलफेयर प्रोग्राम के थ्रू एजुकेशन, हेल्थ, हाउसिंग इस तरीके की चीजें गरीब लोगों को प्रोवाइड कराती हैं तो उनका कंजम्पशन का लेवल बढ़ेगा, उनकी सेविंग बढ़ेगी, उनका इन्वेस्टमेंट का लेवल जो है वो बढ़ेगा। इसके अलावा इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाती है। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का क्या मतलब है? देखिए जो बूम है, जिसको कि आप कई बार रिसेशन बोल देते हो, सॉरी इन्फ्लेशन बोल देते हो, और रिसेशन, लगातार आएंगे, आते रहेंगे। गवर्नमेंट क्या करती है, इन्फ्लेशनरी प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए जब समय जिस समय इन्फ्लेशन होता है उस समय Public Expenditure को कम कर देती है। देखिए मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। बेसिकली इन्फ्लेशन का मतलब है कि जो एग्रीगेट डिमांड है वो ज्यादा है एग्रीगेट सप्लाई से, इसका मतलब ये इन्फ्लेशनरी प्रेशर क्रिएट करेगा, इन्फ्लेशन क्रिएट करेगा। अब आप जानते हो कि एग्रीगेट एक्सपेंडिचर में C plus I plus G होता है, ठीक है जी, एग्रीगेट डिमांड। तो गवर्नमेंट जिस समय इन्फ्लेशन होती है उस समय प्रयास करती है कि अपने जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर उसे कम कर दे ताकि इन्फ्लेशन पे कम असर पड़े। इसी तरीके से मान लीजिए रिसेशन है, रिसेशन का मतलब एग्रीगेट डिमांड कम है एग्रीगेट सप्लाई से, तो इस केस में गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ा देगी। कहने का मतलब बच्चों ये है कि गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर के द्वारा इकोनॉमी में आने वाले बूम और रिसेशन को भी कंट्रोल करने का पूरा प्रयास करती है। यानी कि अगर गवर्नमेंट को लगता है कि इन्फ्लेशन होगा तो गवर्नमेंट क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्शनरी फिस्कल पॉलिसी अपनाएगी जिसमें Public Expenditure को घटाया जाता है, इससे एग्रीगेट डिमांड में कमी आएगी। इसी तरीके से गवर्नमेंट को लगता है कि कि कि, कि बूम है, सॉरी रिसेशन है, बूम में तो ये करेगी रिसेशन है, रिसेशन में क्या होगा, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ाया जाएगा। कहने का बच्चों मतलब ये है कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जो है, जो Public Expenditure जो है, वो बहुत ही इफेक्टिव टूल्स है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए। इसके अलावा बच्चों इफेक्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, देखिए डिस्ट्रीब्यूशन रीडिस्ट्रीब्यूशन को पे इसका फेवरेबल असर पड़ता है। एक्सपेंडिचर जो है अगर वो पुअर पर्सन के लिए किया जाता है, जैसे फ्री मेडिकल, फ्री ट्रीटमेंट हो गया, फ्री एजुकेशन हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट हो गया, तो ये जो बेनिफिट्स हैं इसका अधिकतर फायदा गरीब व्यक्ति को करता है। और जब गरीब व्यक्ति को इसका फायदा मिलेगा तो गरीब व्यक्ति से फायदा ये होगा कि इससे क्या होगा, इकोनॉमिक लेवल इनका बढ़ेगा, लोग ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाएंगे और अपनी इनकम को बढ़ेगी। और इसका फायदा ये होगा कि जो गरीब और अमीर के बीच की खाई है उसमें कमी देखने को मिलेगी। तो बच्चों ये सारे के सारे Public Expenditure के हमने आपको इफेक्ट बताए और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कंसेप्ट समझ में आ भी गया होगा। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।